लोग इधर उदर भागते हुए दिख रहे हैं लोग तत्संग में भगदर का वीडियो सामने आया है एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि यह वो वीडियो आप देखिए कितनी बड़ी तादात में लोग पहुँचे हुए थे और व्यवस्ता यहाँ पर नाकाफी थी औ पूरे मामले को जिसके बाद में देखिए यह बाबा की गाड़ी है जो वहां से गुजर रही थी और पीछे पीछे लोग भाग रहे थे आश्रवात लेने के लिए इसी दौरान भगदर चैसी स्तिती पैदा हुई और 116 लोगों ने अपनी जान गवा दी तो एक के बाद एक कई गाड़ियों का ये काफिला और इन में से एक गाड़ी उसी बाबा की थी जिसके सत्संग में लोग शामिल होने आए तो और ये देखिए कैसे लोग पीछे पीछे भाग रहे हैं आश्रवात लेने के लिए और गाड़ी भी एक रफ्तार के साथ में आगे बढ़ रही है और इसी दौरान लोग आफी जादा अनकंट्रोल हो गए और उसके बाद में भगदर जैसी इस्तती पैदा हो गई और हर कोई आगे जाना चाहता था और इसी दौरान कुछ लोग नीचे भी दब गए और दम घुटने से उनकी मौत हो गई है आला कि इस लोग ऐसे जिनकी हालत नाजुक बनी हुई है तो ये एक्स्क्रूसिफ वीडियो आप देखे अस्ती हजार लोगों की पर्मीशन ली गई थी लेकिन आपकी जहां तक नजर जाएगी बहुत बड़ी संक्या में लोग यहां पर पहुचे हुए थे जितना आकड़ा निर तो तस्वीरे आप देखे ये भयावे हाधिसे की तस्वीरे जहां पर बाबा के काफिले की गाडिया गुजर रही है हातरस में आज बहुत बड़ा हादसा हो गया बाबा नाराइन साकार हरी के सतसंग में अचानक भगदर मच गई भगदर में 116 लोगों की मौत हो गई मौत का आकड़ा अभी बढ़ सकता है और पड़ी संख्या में लोग खायल है गंबीर हालत में उनका इलाज चल रहा है मृतकों में सबसे ज़ादा संख्या महिलाओं की है हादसे तुले का सीम योगी ने हाई लेवल मीटिंग की है और मीटिंग के बाद में सीम योगी ने कहा कि हाद प्रस की घटना हादसा है या फिर साथ इसकी जाच फूरही है साकार सरकार घटना की तह तक जाएगी ये भी मुख्य मंत्री ने कहा और जो भी जम्मेदार होगा उसको बक्षा नहीं जाएगा सीम ने मामने की जाच के आदेश भी दे दिये है राजे सरकार इस पूरी घटना की तोह में जाएगा ये हादसा है या साजिस यहाभी हम इसकी तह में जाकर के इसको देखेंगे इस प्रकार की घटना पर पीडितों की प्रती संबेदना ब्यक्त करने की वज़ाए राजनीती करना यत्यन तो दुरभाग्यपूर्ण है और निंदनी अभी हातरस हारसे में अब तक 116 लोगों की मौत हो गई बढ़ने वालों का आकड़ा बढ़ भी सकता है निउस 18 की टीम भी ग्राउंड सीरो पर पहुची है मौके पर ही मौझूद है आपको ये पंडाल दिखाना चाहेंगे यही पर वो कारिक्रम किया गया था जहां पर 80,000 लोगों की शम्ता की परमीशन थी लेकिन उससे जादा यानि दो गुने के आसपास लोग पहुचे करीब ज़नुमान लगा जा रहा है और यहां पर चीफ सेकेटरी और डीजीपी और इसके अलावा जो मंतरी है उत्रपदेश सरकार के सी मरून और तमाम मंतरी यहां पहुचे थे निरिक्षन किया जा रहा है यही वो स्पॉट है जहां पर स्टैंपेड हुआ जहां पर भगदर मची और 116 लोगों ने अपनी जान गवा दिये मैं कैमरामेन से रिक्वेस्ट करूँगा थोड़ा सा आगया है आपको तस्वीरे दिखाए यहां पर आप देखेंगे अंधेरा हो गया यह जो सामने आप पंडाल देख पा रहे है यही पर वो घटना हुई है फिलाल जांच के आदेश दे दिये गए और बताय जा रहे है कि 24 घंटे में यह जांच की जो रिपोर्ट है वो सौपी जाएगी जो भी दोशी उनके खिलाब करवाई की जाएगी साथ ये भी बाबा फरार है असी मरून ने कहा है जाच के बाद किसी को बक्षा नहीं जाएगा भविश में इस तरीके की गटनाए ना हो इसकी पुन्रवत्ती ना हो इसका भी खयाल रखा जाएगा लेकिन सबसे पहले जो घायल है उनका इलाज जो है वो बहतर हो इस पर ध हत-संकरने और इसके बाहत सुवह हम लोग 7 बजे यहां पहुंचे और 7 बजे के बाद हम लोग वहां गए बारागस की दरसंदे ऑपर और कीम से देड्र बज 젊 है हम तो तकाल वहां कौन है। कितने लोगे हैं? 25 आदमी हैं. 25 जन्य हम कोन है, पुरुष हैं? महिला हैं? महिला हैं, महिला हैं. महातारी बिटिया हम. यहां से मतलब प्रभूजी चले गए, तब सब चले लाग, तो लोग लोग गाड़ी पर नाएं पहुंचे. प्रेसान हो जोने नहीं मिल लहीं है ओमा बेटी दुनों अस्पताल गए थे बाकि यह सबस्पताल में नहीं थे वो लोग आप लोग कहां से आये हैं सर मैं अली गन से आया हूं गाय बैंगा नगला बिरियन से हमारे पापा अभी तक मुझे नहीं मिल रहा हूं पांच लाग से आदमी उपर रहा है बहुत आदमी करोरन के संख्या में अदमी था तो यहां नहीं निकलने के कोई वेउस्ता नहीं थी तो कोई तका हम लोग निकल कर उधर गयें उधर रहा है चाहला हातरस में हादसे के बाद में सीम योगी ने मुख्य सचीव और साती डीजीपी को मौके पर भीजा डीजीपी और मुख्य सचीव मौके पर पहुँचे घटना इस्तल पर जाकर जाय सालिया इस्थानी लोगों से बाच्चीत की और मौके पर मौजूद अधिकारियों से चाहनकारी भीली उसमें जो उनके मुख्य सेवादार थे उन्होंने एक अप्लिकेशन दिया था इस तरह के कारकरम के लिए पुलिस काफी बड़ी संक्या में डिप्लाइट थी उसके बाद भी जो बताया जा रहा है कि कारकरम खतम होने के बाद लोगों की कुछ प्रता है कि उनके प्याच्च उन्हें वहां से मिट्टी लेने के बात है उसमें भगदर मची और आसमें पास में कोई नाला है जिसमें एक के उपर एक लोग गिरते चले गए अभी सबी चीजें जांच का विशय है अभी हम तुतकाल निसकर्स पे पहुंचके किसी भी चीज को जांच को एफेक्ट नही उसके आधार पे करवाई की थीज को जांच को कि लेकर प्रधान मंतरी मोदी ने सीम योगी से फोन पर बात की खालात के बारे मिंचान कारी लियो और हात्रस की घटना का जेक्र प्रधान मंतरी मोदी ने संसद में भी किया और उने शोक्व्यक्त करते हुए पीडितों syndrome मद उसमें अनेकों लोगों की दूखद मुर्ति होने की जानकारी आ रही है जिन लोगों की इस हाथ से में जान गई हैं मैं उनके प्रती अपनी सम्वेदन अव्यक्त करता हूँ मैं सभी गायलों के जल्द से जल्द ठीक होने की कामरा करता हूँ राज्य सरकार की देखरेक मैं प्रशासन राहत और बचाव कारे में जुटा हुआ है केंद्र सरकार के वरिष्ट उत्रपदेश सरकार के लगातार संपर्ग मैं है मैं इस सदन के माद्यम से सभी को ये भरोसा देता हूँ कि पीडितों की हर तरह से मदद की जाएगी परकार को लोगों की मदद करनी चाहिए सेंसिटिव ली और सब परिवारों को जिन्होंने किसे को खोया है मैं कंडूलेंस इस ओफर करता हूँ हातरस में हादसरी को लेकर F.I.R. भी दर्श कर ली गई है कारेकरम के आयजको पर मामला दर्श हुआ है शुरुवाती जास में आयजको की लापरवाही सामने आई वहीं हादसरी के बाद से आयजको कोई भी पता नहीं चल पा रहा है सब भी आयजको के जो फोन है वो इस वक्त बंद आ रहे हैं वहीं बाबा का भी फोन बंद है बाबा का भी कोई अता पता नहीं है हातरस में भोले बाबा के सत्संग में अच्छानक से भगदर मचने से 116 से जादा लोगों की मौत हो गई यह जानना जरूरी है कि आखिर भोले बाबा जिसके सत्संग में लोगों की जान चली गई वो कौन है नाराण साकार विश्व हारी भोले का एटा जिले बहादूर नगरी गाउं का रहने वाला है शुरुवाती पढ़ाई लिखा यहीं से हुई और बात में पढ़ाई पूरी करके वो इंटेलिजेंस विभाग में नौकरी करने लगा और फिर कुछ सालों बात में नौकरी छोड़कर अध्यात्म की तरफ मुड़ गया और नाराण साकार हारी और फुभोले बाबा सादू संतों की तरह गेरू अवस्तर नहीं पहनता है अकसर सफेद सूट और टाई जूतों में नजर आता है जैसे कि आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कई बार कुर्टा पजामा पहना हुआ भी दिखाई देता है नाराण साकार अपनी पतनी के साथ में सत्संग करता है और इसके सत्संग को मानफ मंगल मिलन सद्भावना समागम कहा जाता है और कहा जाता है कि बाबा के भक्तों के लिए उनके चर्णों की धूल इतनी कीमती होती है कि बाबा जहां से भी गुजर जाता है लोग उस मिट्टी को अपनी जोली में भरकर घर ले जाते हैं और उस मिट्टी का अपने बच्चों को टीका लगाते हैं जानकारी के मुताबिक बाबा का एक घर आगरा के केदार नगर में है जो बीते दस सालों से बंद पड़ा है हातरस में नाराण साकार हरी और फो भोले बाबा के सत्संग में हुए हादसे ने पूरे देश को हिलाका रख दिया है आप तक 116 लोगों की भगड़ में मौत हो चुकी है सेकड़ों लोग इस भगड़ में घायल हुए हैं और प्रधान मंतरी मोदी और सीम योगी आदे तिनात ने खादसे पर दुख चताया और अमरत को के परिशनों को दो-दो लाक रुपे मौप से काइलान किया वहीं हादसे में F.I.R. दर्शकर आरोपियों की तलाश की जा रही है कि बोले वावा की सत्संग में भीड़ा में दब गए कि अधियों सत्संग में दी कि लोगों की इस हाथ से मैं जान गई है मैं उनके प्रती अपनी सब्वेजन अव्यक्त करता हूँ हाथरस में बड़ा दिल देहला देने वाला हस्ता हुआ सिकंद्रा राव थाना इलाके के गाव फुलिराई में ससंग के दौरान भगदर मच गई नारायर साकार हरी जो भोले बाबा के नाम से भी फेमस है उनका परवचन चल रहा था तभी अचानक भगदर मच गई जिसमें करीब सौ से जादा लोगों की मौत हुई है मरने वालों में जादा तर महिलाएं और बच्चे शामिल है हास्ते में घायल कई लोगों को अस्वताल में भड़ती कराये गया है ससंग में शामिल शद्धालों ने बताया ससंग खतम होने के बाद वापस जाने लगे लेकिन बाहर निकलने का रास्ता तंग था जिसकी वज़े से धक्का मुक्की हुई और फिर भगदर मच गई पर बाहर बहुत सारी भी उरेती अचानल ककातम होंदिया वहां पर बहुत सारी भी रो रहेती अश्ता जाम और आजा लगरने के लिए जगए नहीं थी तो एक दूसरे खेत की तरफ से निकल ले तो हास्ते के बाद एक तरफ चीख पुकार मच गई लोगों को समझ ही नहीं आया अचानक क्या हो गया सरसंग के भगदर में हुई मौतों में ज्यादा तर महिलाएं शामिल थी पूरी बीड़ती वर्ट दुफरे कुपर हो गए बच्छे समाल इंपोरी गाड़ी पर के आई ति कमेटी आई ति जेपूर के कमेटी आई थी पूरी आपने कि बाद में भी एक तम से समनी करें को यह एक दूस्टरे कुपर समगें मैं जलाव करें रहे हैं जलाव रहे हैं हासे की सूशा मिलने के बाद आला अधिकारी भी मौके पर पहुच गए पुलिस का कहना है कि सत्संग में भगदर से लोगों की मौत हुई है वही हातरस के डियम का कहना है कि अस्जियम के जरिये इस आयोजन की इजाजत दी गई थी इसकी परमिशन SDM साफ द्वारा दी गई थी और इसमें एक प्राइवेट आयोजन था जिसमें की पूरी ड्यूटी कानून विवस्था और सुरक्षा के लिए लगाई गई थी और इसमें बाकी विवस्था जो अंदर की जानी थी वो स्वेम उनके द्वारा की जानी थी और इस संबंध में उच्च अधिकारी द्वारा एक उच्च स्तर पर एक जाज कमेटी जाज भी गठित की गई है सियम योगी ने घटना पर दुख व्यक्त किया है और हाजसे की जाज के लिए एक कमेटी का गठन किया है सियम योगी के निर्देश पर दो मंत्री भी हात्रस पहुचे है सियम योगी ने इस हाजसे पर दुख जताया है सियम योगी ने अधिकारियों को राहत और बचाओ कारियों के युद दिस्तर पर संचालन और घायलों के बैतर इलाज के निर्देश दिये हैं सियम योगी के निर्देश पर मंत्री लक्षमी रायन चौदरी और संदीव सिंग घटना इस्थल पर पहुचे वहीं यूपी के मुखे सचिब और डीजीपी भी घटना इस्थल पर पहुचे और मामले का जाय जालिया एडीजी आग्रा और कमिश्नर अलिगड के नितृत में टीम गठित की गई है जो हास्ते के कार्णों की जाच कर रही है संसद में पियम मोदी ने भी हात्रस की घटना पर शोग जताया पियम मोदी ने घायलों के जल्द ठीक होने की कामना की है एक दुखत खबर भी दी गई है यूपी के हात्रस में जो भगदर हुई उसमें अनेकों लोगों की दुखत मृत्ति होने की जानकारी आ रही है पंडाल में भगदर प्रवचन खत्म होने के बाद मची प्रवचन खत्म होने के बाद नारायट साकार हरी महराच की गाड़ी जाने लगी तो लोगों की भीड गाड़ी की तरफ तेजी से बढ़ी और उसी समय भगदर मची और श्रद्धालों की मौत हो गई हाथरस हाथ से को लेकर आसपास के जिलों से भी पुलिस फोर्स को बुलाए गया है अलिगर, मतुरा, फिरोजाबाद और आगरा से पुलिस फोर्स को बुलाए गया है तीन कंपनी पी एसी भी हाथरस पहुच चुकी है प्युरो रिपोर्ट न्यूजेटी एटा की रहने वाली महिला सुधा अपनी मा, सासू और मा और साती भाईयों के साथ में हाथरस में सत्संग में गई थी और अपनी मा को ढूनते हुए एटा पहुची है आपको दिखाते हैं और साथ कुछ और परज़न पोँचे से जानते हैं अपना के रहने वाले कैसे हुई है आप नाम क्या है हमार्स तदा लाय है आप कौन आप कौन कहे ते वाह पर आपे आप्र वाहां सौक भागे मेरे लिए नियुक्त लिए कोई ना मिली शिगंदर आप टारा प्रवार कोई नहीं नहीं है कोई तुल यह दोनों की लोगाइब दॉनों की रहने बाइक पटे आली में आपके जो हैं तरह चली आई याजटा तो सगंदर आई यह महला हमारे साथ मौझूद हैं आप जानेंगे को करने हैं आप देखेंगे तमाम एसे लोग हैं किसी की मा चली गई पिता चली चली गई से तमाम का रोलो का बड़ा हाल है जैसे प्रिक्रिय कोरी हो रही है और सब ज्याते जा रहें तो कमगी यह आप देखना होगा आखर इतना वड़ा हासा कैसे हुआ क्या हुआर क्यों इजन सर्मा विजो टिन डेटा